काफी सारे स्टूडेंट्स की एक क्वेरी रहती है कि सर हमें रिवीजन किस तरीके से करना है, क्वेश्चन सॉल्यूशंस हमें किस तरीके से पढ़ना है। तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूं कि क्या नहीं करना है, यानी क्या सबसे डिजास्ट्रस स्ट्रेटेजी जो हमें नहीं करना है। हमने क्वेश्चन पढ़ा और हमने सोल्यूशन भी साथ में रखा और हमने सोल्यूशन का ऑडिट कर लिया, यानी खुद से कुछ खास सोचा नहीं, बस क्वेश्चन देखा, सोल्यूशन में देखा और हाँ हाँ कर दिया। ये नहीं करना है, राइट। विच सिंपली मींस कि अगर यहाँ पर ये रहा क्वेश्चन और ये रहा सोल्यूशन, तो क्वेश्चन और सोल्यूशन दोनों एक साथ हमारे सामने ओपन है। क्वेश्चन पढ़ा, सोल्यूशन का ऑडिट कर लिया, नहीं करना है, राइट। ओके, तो अब क्या-क्या स्टेप्स हैं जो कि आपको करना है। इसी तरीके से आपको अपना फर्स्ट रिवीजन भी करना है, इसी तरीके से आपको अपना सेकंड रिवीजन भी करना है। इनफैक्ट जब आप आखिरी दिन भी रिवीजन कर रहे हैं तो कोशिश करने की जो तरीका बताने वाला हूं वो फॉलो करना है जितना हो सके, और नहीं तो फिर आखिरी दिन ऑडिट करना फिर भी कुछ हद तक अलाउड है, राइट। ओके, सो किस तरीके से रिवीजन वन और टू आपको करना है। सबसे पहली स्टेप, क्योंकि हमारी इस, इस चैंपियंस बुकलेट में क्वेश्चन और उसके ठीक नीचे सोल्यूशन है, तो मन नहीं मानता है क्वेश्चन पढ़ते से ही हमारा ध्यान जाता है सोल्यूशन पर। तो सोल्यूशन को आपको किसी न किसी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट से, एक ऑब्जेक्ट ले लीजिएगा, पे, पेपर ले लीजिएगा, व्हाटएवर कैलकुलेटर ले लीजिएगा, और आप उसे यहाँ पर सोल्यूशन के ऊपर रख देंगे, विच मीन्स अब सोल्यूशन आपको जरा सा भी विजिबल नहीं होना चाहिए। That is your step number one. जैसे ही क्वेश्चन है उसको सोल्यूशन पहले छुपा लो, राइट, क्योंकि सोल्यूशन थोड़ा सा भी दिखाना तो हिंट्स मिलने लग जाती है कि हमें कैसे फ्लो होना है। स्टेप नंबर टू, अब आपको इस क्वेश्चन को पढ़ना है और जो मैं बोल रहा हूं वैसे ही आपको एग्जाम में भी पढ़ना है। आपको क्वेश्चन धीरे धीरे पढ़ना है और दूसरी चीज क्वेश्चन में कोशिश करना है कि पढ़ते पढ़ते हम चीजों को कनेक्ट कर पाए, विच मींस कि अगर हमने अर्निंग्स पढ़ लिया है और नंबर ऑफ शेयर्स पढ़ लिया है तो इमीडिएटली क्लिक हो जाना चाहिए कि इन्हें डिवाइड करके ईपीएस आ जाएगा। इसके बाद अगर हमने पीई रेशियो पढ़ लिया है तो इमीडिएटली पढ़ते पढ़ते क्लिक हो जाना चाहिए कि हाँ इससे मार्केट प्राइस आ जाएगी। This is the correct way to read the question. Read slowly and try to connect the dots, ठीक है, ओके। अब इसके बाद तीसरी स्टेप, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट बहुत ध्यान से पढ़ना है। कभी-कभी हम अजम्पशन ले लेते हैं कि हाँ क्वेश्चन में यही करना होगा, जबकि क्वेश्चन कुछ और बोल रहा है। सो, आपको क्वेश्चन के रिक्वायरमेंट को डिफाइन कर लेना है। So here the first requirement is, यहां लिखा है you are required to calculate the cost of takeover. That is first requirement. Second requirement is an advice. और एडवाइस किसको करना है, डे लिमिटेड को या नाइट लिमिटेड को? डे को, राइट। सो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट ध्यान से पढ़े, क्वेश्चन क्या क्या पूछ रहा है, राइट। और फिर एक तीसरी रिक्वायरमेंट है also calculate purchase price premium offered by who, Day limited. यानी देयर आर थ्री रिक्वायरमेंट्स। तो अब इन तीनों चीजों के मार्क्स हैं एग्जाम में, तो रिक्वायरमेंट आइडेंटिफाई कर ली हमने, राइट। हाँ, स्टेप नंबर फोर अब हमारी होती है कि अब हम अपना जो भी नॉलेज हमने अभी तक लिया है, कॉन्सेप्ट पढ़े, उन्हें अप्लाई करके इसका सोल्यूशन करें। सोल्यूशन के लिए आप कैलकुलेटर उठा लेंगे, आप उसमें कैलकुलेट करते जाएंगे और अपने जो भी आंसर्स आते जा रहे हैं अपने लिखते जाएंगे। आपकी इच्छा हो तो आप कंप्लीटली लिखकर सॉल्व कर लीजिए, नहीं तो आप एक रफ कॉपी ले लीजिए, कैलकुलेटर में जो भी आपकी की नंबर्स आते जाए उसे रफ में आप सॉल्व कर लीजिए।
ऐसा मत कीजिए कि थोड़ा सॉल्व करा फिर थोड़ा सा सोल्यूशन देख लिया, फिर थोड़ा सॉल्व करा फिर थोड़ा सा सोल्यूशन देख लिया, नहीं। ऐसा करने से सपोर्ट मिलते जाता है और ये वो सपोर्ट है जो एग्जाम में अवेलेबल नहीं है, लाइफ लाइन, राइट। तो आपको पूरा आखिरी तक जाना है, इसको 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 पूरा सॉल्व करना है, या फिर जहां पर कमेंट टाइप से पूछा है तो फिर मन में कमेंट सोच लेना है, राइट। यानी आखिरी तक आपने सॉल्व कर लिया रफ में, जी हाँ। अब आपने वो जो ऑब्जेक्ट रखी थी सोल्यूशन पर वो अब आप हटा लीजिए और अब आप अपने सोल्यूशन को यहाँ पर कंपेयर कीजिए। तो अब आपको पता चलेगा कि आप क्या सोच रहे थे और सोल्यूशन क्या है। आप सही सोच रहे थे, वेल एंड गुड, नहीं सोच रहे थे तो आपको अपने एरर, आपकी गलती का एहसास होगा। अगर आपसे गलती हुई है तो अ गुड हैबिट इज कि यहां पर जहां पर भी आपको जगह देखे, what mistake I made, what mistake I made और what mistake I, I could make, right, वो आप चाहें तो यहाँ पर लिख सकते हैं। Is that clear? और इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस को करना है। तो स्टेप नंबर वन, सोल्यूशन को ऑब्जेक्ट से ढकना है। स्टेप नंबर टू, क्वेश्चन को धीरे धीरे ध्यान से पढ़ना है और कनेक्ट करते चले जाना है। Step number three is requirements identify करनी है। स्टेप नंबर फोर, अपना नॉलेज लगाइए, फॉर्मुलाज लगाइए, जो आपने सीख रखा है वो कीजिए, सिर्फ में सॉल्व कीजिए। स्टेप नंबर फाइव, वो ऑब्जेक्ट हटाकर आप अपने सोल्यूशन को कंपेयर कीजिए। Thank you.